छैत्रों में डॉक्टर जैश्री राठोड असोसियेट प्रोफेसर डेपार्टमेंट ओफ सोशियोलोजी राज्च की कला महाविद्याले कोटा रजस्थान से हूँ सामाजीक मानव शैस्त्र विशय के अंतरगत आज हम सामाजीक मानव शैस्त्र में प्रकार्यवाद के बारे में अध्यायन करेंगे मानवशास्त्रियों में ब्रॉनिस लो मेलिनोस के तथा रड़कलिफ प्राउन ने प्रकार्य वाजशिद्धान को बिश्विश अताबदी के प्रारंभि में एक नया आयाम दिया मेलिनोस के वस्तुतर लंदन निवासी थे उन्होंने ट्रॉबियन टापु के आदिवासियों में एक शेत्री कारी किया था अपने समय के वे एक प्रतिष्ठित मानुवशास्त्री थे जब हमारे देश में ब्रिटिश उपनिवेश वाथ था तब ब्रिटिश प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हमारे यहां भेजे जाते थे उन्हें प्राशिक्षन देने में मेलिनोस की अग्रणी थे यह मैलिनोस्की के प्रशिक्षन का परिणाम था कि हमारे यहां रिजले, रसील, उमिले आधी ने प्रशासनिक कार्य करने के अतिरिक्त मानुशाथ्री अनुसंधान भी किये। स्वतंतरता प्राप्ती के बाद मैलिनौस्की जैसे गुरु का प्रभा भारतीय मानवशास्त्र पर पड़ा उपनिवेश वादी भारत में आदिवासियों के अध्यायन के परिनाम स्वरूप मैलिनौस्की ने प्रकार्यवादी परंपरा को नए सीरे से प्रस्तुत किया रेड़कलिफ ब्राउन अमेरिका के मानवशास्त्री थे, उन्होंने भी अफरीका के आधिवासियों के गहन अध्ययन के परिणाम स्वरूप मानवशास्त्री परंपरा को आगे बढ़ाया। यदपी इन दोनों मानफ शास्त्रियों ने प्रकार्यवादी सिध्धान्त को सुषपष्ट किया और दुर्खाइन की प्रकार्यवादी परंपरा को आगे बढ़ाया किन्तु इन दोनों में बुद्धिक समानता के होते हुए भी इनका प्रकार्यात्मक सिध्धान्त अपने संदर्श में एक दूसरे से भिन्न है भिन्नता के होते हुए भी दोनों ने जो कुछ अपने सिध्धान्त में रखा हैं वह आदिन समाजों के अध्यायन के परिनाम स्वरूप है चात्रों, अब हम मानव शात्री रड़कलिप ब्राउन के प्रकार्यवाद के बारे में अध्यायन करेंगे रड़कलिप ब्राउन पर कुछ कहने से पहले हमें एक बार इमाईल दूर्खेम के बारे में प्रकार्यवादी अध्यायना को जान लेना चाहिए दूर्खाईम ने प्रकार्यवादी संदर्श में दोत अत्यपुर्ण बाते कही थी पहली बात तो यह है कि हमारा सामाजी जीवन साव्यवी जीवन की तरह है दोनों में तुलना हो सकती है एक तरह से दोनों परियाई है दुसरी बात यहां कि दुर्खाइम ने सबसे पहली बार प्रकार्यवादी अवधाना को समाज के विज्ञानिक अध्यायन के लिए लागू किया दुर्खाईम ने कहा कि समाज की कुछ निश्चित आवशक्ताईं होती हैं और इन आवशक्ताओं को प्रकार्य पूरा करते हैं रेड़कलिफ ब्राउन दुर्खाईम की परंपरा पर चलते हैं रड़कलिफ प्राउन ने दुर्खाईं की सेध्धान्तिक रूप रेखा को स्विकार्तों किया परंतों उसमें एक बुन्यादी अंतर कर दिया जिसे दुर्खाईम समाज की आवशक्ताईं कहते हैं रड़कले प्राउन उन्हें जिवित रहने की आवशक्त दशा मनते हैं और समाज के अस्तित्व की आवशक्त दशाओं का मुल्यांकन अनुभाविक अध्यान द्वारा किया जा सकता है जबकि रेड़कलेफ प्राउन का कहना है कि समाज के अस्तित्व के लिए सामन्य दशाओं का पता लगाना बहुत कठिन कार्य है अतह रेड़कलेफ प्राउन का मनना है कि प्रत्यक समाज में वे प्रकार्य प्रचलित पाए जाते हैं जो समाज के जिवित रहने के लिए और परिहार्य हैं। शात्रों, अब हम प्रकार्यवास सिधांत के बारे में रेड़कलेफ प्राउन की मान्यताओं का ध्यायन करेंगे। रेड़कलिफ प्राउन की पहले मान्यता है कि समाज को अपना अस्तित्व बनाए रखने की या जीवित रहने की एक आवशक दशा यह है कि समाज के विभिन भागों में एकिकरण होना चाहिए रेड़कलिफ प्राउन की दूसरी मान्यता है कि उन प्रक्रियाओं को जो समाज के इस अनिवाज एकिकरण या सुद्रट्ता को बनाए रखें वे प्रकार्य हैं रड़कलेव प्रावन की तीसरी मान्यता है कि प्रत्यक समाज में ऐसे सरचनात्मक तट्मों की पहचान हो सकती है जो आवेश्यक सुधरत्ता को बनाए रखती है तात्विक रूप से रेड़कलेफ ब्राउन का प्रकार्यात्मक उपागम किसी भी तरह से दुर्खाइन से भिन्न नहीं है रेड़कलेफ ब्राउन समाज को वस्तविक्ता मानते हैं, समाज अपने आप में सब कुछ है इस मान्यता के कारण रेड़कलिफ ब्राउन समाज के सांस्कृतिक तत्वों का गहनता से अध्याइन करते हैं इसी कारण रेड़कलिफ ब्राउन नातेदारी, धार्मिक संस्कार और विवाह का अध्याइन इस संदर्श में करते हैं कि ये सांस्क्रतिक तत्व किस सीमा तक समाज में एकी करण एवं सुद्रट्टा को प्रदान करते हैं। ऐसा करने में रड़कले प्राउन की पहले शर्थ यह है कि प्रत्यक समाज में किसी न किसी तरह की नियूनतम सुद्रट्टा अवश्य होनी चाहिए। इसके बाद सामाजी संस्थाओं एवं संस्कारों की भुमिका को सुद्रट्ता के संधर्व में देखा जा सकता है। रड़कलेफ प्राउन का निश्कर्ष है कि वंश परमपरा एक ऐसे व्यवस्था है जो कई प्रकार के संघर्षों को हल कर लेती है। छात्रों रड़कलेफ प्राउन के प्रकार्यात्मक सिधान्द की आलोचना भी हुई है। जैसे जोनाथन टर्नन की टिपणी है कि रड़कलेफ प्राउन की निउनतम सुद्रट्ता के पहचान कैसे होगी। आखिर नियुनतम से रेड़कले प्राउन का क्या तात्पर्य है इसका यह भी मतलब है कि एक सीमा तक नियुनतम सुद्रत्ता वाला समाज एकी क्रत्तो है ही जोनाथन टर्नर जहां रेड़कले प्राउन की आलोशना करते हैं वहीं वे प्रशन्सा भी करते हैं कि रेड़कले प्राउन ने सामाजिक जीवन को साव्यवी जीवन के साथ दुर्खाइम की तरह पूरे तरह नहीं जोड़ा है